तो ने देश के लिए जितना पड़ा काम किया है क्यूंकि मुझे तो कार की लिउद में मिले थे वो जब करनल थे तो मैं तो लोलिंग पर जा रहा था तो उस तेम पर बोला कोपरा तेरा ही नाम है के बेटा मैं को हाँ साब मैं हूं कोपरा बले वीजाई भाव इतना ही बोले उसके बाद मैं चलेगा उसके बाद में जब वो चीप बड़े तब उन्होंने मुझे अपने घर पर बलाया था खाने पर बोले बेटा उच दिन तो तो तिरहों खाना नहीं कहला सका लेकिन आज कहलांगो अपने आतों से तो मेरे पहरे बच्चों मोथ तो डेली मरते यारो मोथ तो डेली मरते यारो मोथ ऐसी मरो जिसको जमाना याद करें यारो जिसको जमाना याद देगा जो पाइदा हुआ वो खतम होगा इसमें कोई शक नहीं पूर्य वर्ड के अंदर एक ही दर्ती ऐसी है जिसको मा का दर्जा दिया गया है भारत मा मुझे बताओ के अमरीका को चाचा रूज को फूपा और चाहिना को बुहर पाकिस्तान को साला कहते हैं पाकिस्तान को तो साला कहते हैं बाकि और मेरे उपता नहीं पाकिस्तान ने ये कर दिया ये कर दिया आपको सर्जीकलिस्टाइक के बारे में बहुत ग्यान है लेकिन सर् जी कल इस बोटीन बढ़ाई थी हमने एक के बदल सोड़ा सिरकाटे थे हमारा वागे पाकिस्तान की कमांडों क्या बंदे आये दस और हमारा एक जवान था सुत्त आगा उसका सिरकाटे आए और उसके बाद में हम गए उनके 16 सिरकाट के लिए दें लेकिन उस टेम पर ना तो तो टेलीफोन होता था और ना कोई फोटोग्राफी होती थी ना कोई किसी को पतानी की कसम खाते थे कि अपने परिवार को नहीं बताओ कि आपने क्या काम किया है अभी थोड़ी छूट मिलगी कि आप बोल सकते हो आपने काम किया यह पतानी क्यों मिली है किसलिए मिली है वह को पता होगा तो दोस्तों मैं दे एक ही बात पताना चाहता हूं कि आज से 20-22 साल पहले की घटना है तो लो लिंग तो लो लिंग वह पारी थी जिस पर हिंदुस्तान आर्मी की तीन बटालीन के दाथ खटे कर दिये थे पाकिस्तानियों हमारे हिंदुस्तान की तीन बटालीन उपर चड़ी एक बटालीन उसके 16 बेटे सहीद होगे दूसरी गई उसके मलब 22 बेटे सहीद होगे तीसरी बटालीन बड़ी जोस्च गई हम तो आर पार हैं लेकिन उनके 28 बेटे सहीद होगे और डैड बोडी भी नहीं उठाने दी जब जनल मलीक ने ऐसे वहां कारगिल के अंदर धराश के पास मद्रोपती कुंड नाम की जगह है उस जगह के उपर संबेलन बलाया और हमारी बटालीन कारगिल में तहिनात नहीं थी कुपवाडा में थी तो मैं 13 मई को चार उगरवादी मारे थे 9 किलोमेटर बजा बजा गे एक मारे एक किलोमेटर बे फिर मारतागा मारतागा नो किलोमेटर बे लास्ट बे उनका उगरवादी बोलता है को मेरा मेरा पिछा मत कर रहा है मैं को भाग ले पाकिस्तान तानी कौन सोटू तो दोस्तो अतिताई को माना उत्तम काम है मेरे को मेरी बच्ची बोलती है पाप मैं नहीं बेटा मैंने पुर्णी किया है क्यों दूस्त के आत्मा उस दूस्त शरीर से उस आत्मा को विशर्चन किया था मैं पापा यह तो उत्तम काम किया मोगो बिल्कुल ठीक का विटा तो मेरे प्यारे बच्चों मेरे यह सभी योता लड़ाई लड़े हुए इनको मजे बतानी जोत नहीं है यह मशीन कनूं को पर इनके आंगली लगी हुई है और दूसमन के खोपड़ी देख़्ी हुई है इनकी सभी की जो खड़े हुए और आज 1948 से लेकर आज तक जो सहीद हुए उनको मैं और आप सभी की तरब से बहुत बहुत सर्दांजली देता हूं और यह कहना चाहता हूं कि हमारे देश में एक बार फिर जलम लेना तुम है अगर आपको मुनिश्य का सरीर मिलता है दुबारे तो वार्तमा पर जरूर लें और खासकर में पूरे देश में कुनता हूं राष्ट्रू में महाराष्ट्रे किसीनी गलत नहीं लिक्या महा हर बच्चे के दिल में खुशी है और दिमाग में से करें इस माके लिए क्या करूं यह बच्चे सोच रहें लड़कियों से बात करी वह मेरी से भी तेज लड़कों से करी वह और भी तेज अरे वाँ तुमारे DNA क्या पानी है तुमारा इह रामकिर्शन की भूलमिम पैदा कि वह बारा जून की रात को मैंने और मेरे साथ उन्हें क्या काम किया समय तो पूरा है ना जै बोल के बताओ भारत माता की हाँ है समय इसला के महागा दुबार है नाइंटी ध्रीम का अधा में फिर गार 99 में तो कोड़ वर्स यह पता दिला है कोप्रा हुआ अधिमी है उसके पास वह खतनाक बंदे हैं जो कपड़े पैर या नग्ये पैर दुश्मन की खबर लागी उसको जब तक नहीं छोड़िया जब तक वह प्रान नहीं छोड़िया जिन्दा नहीं पकड़ा मन एक बर गलती करी में चंदा पकड़ा तो शीयो साह बोता है की बोलो ऐन्दर इसको मारना मत मैं सार मेरा तो मारने काही रधा हैए फोल तिरा कोड़ मार्सल करूंगा मुझा वहot काक्जूम होता है वोटी का ग्या भी गाड़ वेरा वोटी तो वह जए रहे ही ना वह जो उसको मार्या तो म मेरे कहऑे बढ़के ने क्या विले इसने मेरे कडिय मेरेक बादो करवादी को मार दिया। तो यह देश में सब्सक्राइब तो क्या वह यह बच्चे कैशे उठे रहे हैं मेरा वसूल है खाओ खूब चिको मत, बोलो खूब, पको मत, चालो खूब, ठिको मत, और देखो खूब, तको मत, समझे माई कुछ, तो मैं जब ही बोलता हूँ तो सुनने वाड़ा को मजा आता है, और मेरे को जब मजाओगा जब आप सुनोगे, तर्तीब से, हालांगि फिलम बंड़ी ये मेरे पैं, फ कि 12 एक जून को हमारी बटालिन, दो राजरीव को वहां बला गया, दरास में, तो वहां, जनर्रल मलीक ने वहला में तीन तारीकों आपका दर्बार लिए ये पहले तोलो लिंग, बजरेंग फोस्ट, और टाइगर इल्थीनियों में जो आपको जिस पर अटेक मारना है मार लेकिन मेरा जनर्रल मलीक ने गया, मेरा लक्षे पहला है तोलो लिंग, क्योंकि उसमें तीन हम लोच के अटू राजरीव एवरी विक्टोरियस है, यानि कि कभी भी हार का मून ही देख्या मेरी बटालिन ने, दो सो पास साल पराहनी बटालिन है, फस्ट विक्टोरिया करा मेरी दो राजरीव जो 9 दिसंबर 1856 को बुशाय रखिला तोड़या था, उसके अंदर भी मेरा पड़ दाता था, हमारी बटालिन में इसे होता, दाता पड़ दाता, पोता पड़ोता, सड़ोता, जो मेरा दाता उसमें था, मेरा पिताजी मतलब आये ने में उसमें चलेगा था, सुबाज संदर के साथ में, फिर में गया, मको ताता की बटालिन में जाओंगा, तो में टूर आजरीव में गया, अभी मेरा पतीचा है, वो टूर आजरीव में, एक परिवार का एक बंदा जरूर रहता है हमारी बटालिन में, तो वो परिवार है हम बटालिन नहीं मा तो मैं तो लड़का और ले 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 तो हम दो लड़के और सियो सावर वो गूर्प होता है मारा लड़ाई के मदान में तो गूर्प से तो लो लिंग पर गए पूरी राथ चले पूरे दिन चले फेर उपर चटें चटनी के बाद मां पर गए तो वह एक बटालीन की डेट बोटी ऐसे पड़ी हुई दिखाई दे रही थी वह मोर चापना रहे क्या उन्होंने तो बहलो भी आपकी खुंडशी उन्टे में दो राजरी तो बहलो ठीक है पड़े तुम भी पड़ जाने ही मां गोर्ना आप पड़ते नहीं हम गेरते तो कोई बात नहीं तो वो से लिखी हो गी को दुखी हो रहे दा भी जारा कही दिन से तो यह सामने यह भोटी उठानी नहीं देते बूले न मोह कोई बात आपना उठा देंगे मह एक दो दिन सिव तो वह रहती है तो न मैसर उसे नारे में जा है और नारे में जा करके वो ऐसी नारें मं पड़ भी ही श्यास में तो पाड़ी स Case एजब आगे मेड़ हूगी नहीं साथ Time प्रवाइब तो नाम लिखवा दिया क्या ने चीजिसी स्कूल में पढ़ता था ने स्कूल में उसमें मेरा नाम लिख्या पढ़ा दिगेंदर कुमार कुछ मादमिक विद्धा ले जाल रहा है से लिम पाणा जिना जिता तो मुझो मैं सर्क के न्पी हूँ विख्येक एंपे ने नहीं लिए पूरा इंदुस्तान में के नपी समझते हो कोई नहीं समझता मैं समझता हूं क्यूंकि महीं लिए तो दूद्रा के समझेगा यानी कि KKNP का मतलब होता है खीच खाच के नून में ट्रिक पास आला है कि बाद में फोज में मनें ग्रेश्येशन भी किया है लेकिन वर्थी में 16 साल दो मैंने दो तिन का हुआ था हूँ रेस्लिंग का में रास्तान केसरी था कि दो किलो की चांदी की कदा मिली थी मुझे सोड़ा साल का था जब तो उसी टेम मेरा पापा मुझे परतिकरवाया करनल करम जीद सिंधा बी आरो जुझनू तेन सिंतंबर 1985 को बारतिय सेना की दोड लगाई चार-चारीस मैं शोड़ा सो मिटर दोड करी और भीम कितरी लगाई 35 कितरी भीम लगाई तुम्हे कुण लगाता है ज्यादा ज्यादा बताओ भीम लगाते हो एं सिसी वाड़े बच्चो पैंटीस भीम लगाई थी मैंने हुआ हु लगाई फृब जिम थोड़ा हातां गाई मेरा यंग्रेजीम इदयों से प्रेशान मैं लगाई करी करते हैं हुआ ह् यह जे पने लिप लसाट भीम लगाई भीम हिव्हा मैं इतनी काम की जरूत हो तो इतनी महिंत करने से इतना काम बिल्कुल जीरो हो जाता है मैं साधी चार चार गंटे वर्चिस करता था या पून्ना एस पिटी का अंदे बस चुट देंट लेके गा था मैं पिटी कोर्श का 1988 बैल गाउं बैस्ट कमांडो इंडियन आर्मी और ओप्टिकल का रिकोर्ड तो नैंट करने से फड़ जरूर निलता है यह बाते हैं तो मैं बाते मता देंगा लेकर अभी तोलो लिंक पर चलते हैं क्योंगे आपको और भी काम करना है तो उस तोलो लिंक पर मैं पिछे से रेकी करके अगर को रस्षा में जाए मुझे तो मैं पीछे रस्षा बाद सेकता हूं बहलो गिर गातो मुगो चट गातो हम क्या करते हैं एक बेटा बोलता पापा मुझे फोजमे जाना है तो उसकी मम्मी बोलती है तू फोजमे जाएगा नेगिटिव मद शोचो बाब आब को बताना आपने चोटे भाई हम चार भाई फोची है शिरलंका में दो एक साथ थे एक गोली लागी कारगिल में तीन थे एक मांके तीन बेटे एक साथ कईब पेपर में नहीं पेड़ा था वो कोई और रही एक बोटी और दो बोटी ओर थी अर तीनु के गोली लेकिन साइध नहीं वे अपने करनल साब को बताया करनल अमीर विंदनाथ मोगो सार यहां से रसा बोले वो खिट का मिलेगा मोगो सर एने सी बलेकेट कमांडों माभी छोड़ गया हूं तो वहां से मिल जाए अपन बलिए तो तू जर्नल साब को बता दो वी दिन पंद्रा भीश मिंट में मिल पपू पास हो गया तो वह वाले इंजेक्शन चार चीर मोगो रसा चीह मुझे फिर मोग पिच्छे मरसा बांद सकता हूं सामने से कितना भी अटेक करोगे दुश्मन की मसीन कर लगी हुए और कितनी थी अचमजी 33 अचमजी ऐसे लगी हुई थी बैंकर थे 11 लेकिन पहले में हैं म हुआ बता नहीं में वह की अarson शीटियों करने के बाद था, महांने असच्छन चाहिए जो वा लेंटर इस त्रिंगे जंडे को फैरा दें कोई भी तो मेरे बड़ी बड़ी डाड़ी थी में डाड़ी रखता था फोज मोथे इंवी सरदार रख सकता है बाकी इंदू नहीं रख सकता लेकर मैं रखता था मेरी अक्षूज करीजिद गर्लाया रहा था स्रीलंका में उस दिन चेवह चंद गपनारी पढ़ती है तेरे क अधिक कुछ नहीं मांगा तो वो टुआइसी साब और थे एक बड़ीडर सापले इसने आर मिला मांग ली सर ये बच्चा मामोली नहीं है बोले अक्षीूज कर दिया मने लिख दिया बोले फारला एक तेरी मर्जी से बढ़ा तेरी मर्जी से काट तक उसके बाद मुँँ में डाड़ी रखता था तो वो डाड़ी आड़ी फोटो देखियोगी ना आपने समीरी देखिये वाले उस माहिल को देखनी से पता चलता है खंडार पहले कापी सुंदर था और गूगल पर भी देख लेना दिगेंदर कुमार सर्च करके यूटूब पर देख लेना और जैसे आजगा भी डाउनलोड कर देंगे मेरा कहना मतला यह कि वहाँ जनरल मलीक नंदर बार लियार मैं वालेंट रोगा मौ सर जाहीन नाइक दिगेंदर कुमार बस्ट कमांड ओ इन्मेशन कार्ड आइंड मारना पड़ता वीरता पुरुषकार बुले तरफा इतनी मेडल लेके वहां छोटूब को निया कोई कहें कि हमेडल मिलने वाला है तो वहां पका जाओंगा मैडल के लिए नहीं जाओंगा काम करने जाओंगा मैडल देना आग लेकात मैं मेरा का काम करना और शाबाशी देना उनका काम है आपके पास आयो आप मुझे दन्यवाद दो वह आपकी मर्जी है लेकिन मैंने जो बातें बताई वह मेरी मर्जी है तो मेरे दोस्तों मेरे पैरे बच्चों की वहां जनर्न मलीक मुला मेड़ा क्या चीए वो रस्यागा जिसके लंबाई सो मीटर बजन साथ किलो 600 ग्राम उठाणी समता 10 तन बले ओके मिलेगा मुगो वो चार इंजेक्शन चीए जो अभी दी दिन बताए दे बहु लगाने जो ठकता नहीं आदमी को आप रस्सा पांद सकते हैं मांट मांटिंग मेर फेर कोर्स है मेरा यही सोना मारे में किया हुआ तो फेर तो तो चट सकता बिटा तो मैं 14 गंटे में रस्सा बांद के उपर चटके ने नाइट विजन से पूरा दुस्मनों की अरकता शेकन को यहा को यार 20 से तो ज्यादा नहीं और 10 से कम नहीं आइडिया लगा लिया क्यों कोई गन फायर करती को नहीं करती मैं वापीस आया वापीस आगे नजन साब को बताया मुंगो सर यह पोजिशन है बलो शाबास मेटे अभी 12 जून को तुमारी बटाली और तुमारी एक बारो ते ओल्दार सुमेर सिंग राठोड बोले वो भी और मुझे चमयस्मीर ओल्दार सुल्ताम सिंग नर्वारिया नाइक शुरेंदर नाइक चिमन लैस नाइक बच्चन राइफल मैं चास्मीर और मैं खुद बोले यह तो सभी बलेकेट कमंडों है मुझे हां सब कमंडों है तो तो वो मेरे साथ 10 के 10 आदमी फिर वो क्या हुआ कि मेरे सियो साथ नों बले अब ले दिगें दर तेरा एक चला और भी है मेजर वेगुपता साथ तेरा कमनी को मेंडर मैं है सर तो बहुत उसको भी वहां तेरे साथ में जाना पड़ेगा मैं चार्ली कमनी जो सामने से टेक म मारी है उसमें सामिल मैं हूंगा मैं को के सर तो वह हमें दस आदमी पीछे से उरस्य के दारा बारा जून की रात को साड़ी आठ बजे बिल्कुल अंदेरा कुछ नहीं दिखाई दे और उसको पर उसी टैम मैंने भी फोर्स गन का पहले इंडारेक्ट फायर करनी थी लेकर म बहुत पिछे एक पर गोड़ा ठोको तो जिर्वाप जी आर मोगो इतना इतना तो उनका ओपी भी अमारे साथ में था उनको दिया अरूस ने ऐसे जैसे पाड़ी है ना ऐसे डारेक्ट फाय ठोक्या तो उसका पहला ठोक्या मोगो सर इससे निच्चे नहीं होना चीए तो गोड़े विफोर्श के ऐसे थोलोलिंग पर गद्दा गद्दा गद्द यानि एक मिनिट में बारा जार राउंड फायर हो रहे थे कितने इतनी तो महां इतनी रोशनी मिजायल बहुत कुछ पायर हो रहा था फिर बारा जूर की रात को जेशे मुपर से डाचरने से पह जाते हो गया युपी का भी हूं मैं शेर मगों के वाइचा स्वीर थीजरा थेरा ऐसे करके हम दस के दस नलब बैंकर बाढ़ लिए मोर उसे जाता हुए तो मुझा जाता हुए तो हमारे में से जो पच्छाएगा वो उसको उड़ाओगा बले ओके टन तो मैं सबसे पहले जाते हैं तो वह चक्कू था इतना बड़ा और एक पिस्टल थी और 18 हैंड गर्नेड चतीस नुमर हैंड गर्नेड जो यहां छोड़ते हैं नो मिट्र में तो कुछ नहीं छोड़ते हैं तो वह अठारा इंड गर्नेड ले लिए बजन होगा ऐसे जैसे आपने खचर देखी होगी उससे भी पुरी आलत होगी ऐसे यहीं बजन बहुत जाता है और अथियार और अन्मेसर पूरा ले गयाने 30 से 40 किलो बजन हो रहा था इतना बजन हो जाता है जस्वीर बोलता है ग तो उपर खाएंगे शुरुग में और जिन्दार यह तो तरती पर खाएंगे तो मेरे दोस्तों उस बारा जून की रात को जैसे हम चड़े उपर चटनी के बाद में मैं ऐसे साफ की तरह रेंग्टा गया मैं सभी जो फाइर सपोर्ट कर रहे थे मिजा एल बिफोर्स मैं ब जो त सथिर्द उस्तों आम्हे तो लहसा बढ़क कर देता हूं मोष का तो उसने में अप्र वैमजी आप 10 कु Hazera और रंपर एड जारे हमार में सेर ऐक और नाम तो साथ की तरह रेंग देऊ यह दूसमन का बैंक कर रहा है चारु तरफ लगी थी सामने काड़ा काड़ा दिखाई दे रहा है ता मैं सोच चाए कि मुगो यह पथर है मैंने उस ऐसे आतमा रहा है मारते दूसमन की बैरल मेरे आतमा की जो नाहाती हो योमजी की वह ऐसे पकट दे में तो खा दी के अंदर आपनी तरफ जैसे ही खचा उसने फायर करा पहले गोली आ लगी और तीन गोली ये शीनिम लगी इसको खोल के दिखा सकता हूँ ये आपको दिखाई दे रहा पलेट फारम पूना बरगा ये जो तीन गोली लगी याँ दो गोली एके से तालीस में लगी इदर वाड़े बच्चों को नहीं दिखाई दिखाई दे रहा बेटा आथ कड़े करके दिखाओ फिर तो तारी शीक्स भाई फाइब को है शीक्स भाई शीक्स भी नहीं है ये पूरा पुर्ष्ट लगाया मेरे थीन गोली लगी थीन गोली लगी तो गोली एके सै जी तालीσι में लगी तो मैं वहा बगवान को याद करया मौन है या नहीं है पूछते इसे क्योंक पहले तो कभी तालु कढ़े नहीं था बगवान से जब चोट लागती है जब करता कुछी में तो हमा मालनी के गाने सुड़ते हो अभी तो और कोई आगे नहीं रोइन में तो मेरे लिए तो वह यह क्योंकि फिल्म कमी देखता हूं मैं एक मुट शुरता हूं